Hello everyone, so I welcome you again. और आज के इस सेशन के अंदर हम Ministry of Civil aviation को कंप्लीट कर लेंगे, राइट। और जैसा कि हमने पहले की वीडियो सीरीज़ के अंदर भी देखा है, हम लॉजिकल वे के अंदर कवर करेंगे ताकि आपको कम से कम रट्टा मारना पड़े और ये चीज़ें समझ में अच्छे से आएँ, ठीक है। तो चलिए अपने इसी उद्देश्य की प्राप्ति हेतु अपना कर्म करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो चलिए, सबसे पहली जो हमारी स्कीम है वो है उड़े देश का आम नागरिक उड़ान, ठीक है। जैसे इसमें किस किस से बना हुआ है, पहले पहले वर्ड से मिलकर बना हुआ है, उड़ान, यू डी ए और एन, उड़ान, है ना, उड़े देश का आम नागरिक। तो जहाँ भी आपका उड़ान स्कीम दिख जाए, उड़ान शब्द दिख जाए, समझ जाइए वो Ministry of Civil aviation है। सिविल एविएशन मतलब ये हवाई जहाज़ वाला, ठीक है। <clears throat> अब आप एक इसको लॉजिक से समझिए, उड़े देश का आम नागरिक, आम नागरिक जो है क्या वो इंटरनेशनली उड़ सकता है? नहीं भाई, आम नागरिक के लिए अपना यहीं रेलवे से ऊपर उठा दो तो वो बड़ा, बहुत बड़ी बात है। तो आम नागरिक मतलब ये रीजनल होगा, इंटरनेशनल कनेक्टिविटी तो होगी नहीं, ठीक है। इसीलिए मैंने रीजनल को हाईलाइट कर रखा कि भाई रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है। किस चीज़ की रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है? हवाई जहाज़ एक जगह से दूसरी जगह के ऊपर जाएगा और वो सस्ता होगा, इसीलिए आम नागरिक उसे खरीद लेगा, है ना, वो सस्ता होगा। चलिए भाई अब सस्ते की बात भी देखते हैं। अब ये सस्तापन कौन प्रोवाइड करेगा? कंसेशंस दी जाएंगी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। ये याद करना, बिल्कुल भी याद नहीं करना, ठीक है। तो ये लीजिए, इसको हम कर देते हैं डिलीट, राइट। अब किस चीज़ के थ्रू होगा? वायबिलिटी गैप फंडिंग के थ्रू। अब ये वायबिलिटी गैप फंडिंग क्या है? देखिए, सपोज मान लो कोई जो स्कीम है वो कोई, कोई भी प्रोजेक्ट है वो सौ रुपये में कंप्लीट होता है, ठीक है, और किसी भी इंडस्ट्री के पास मतलब उसके, उसके पास सेवेंटी रुपीज़ है, तो इसको शुरू करने के अंदर कितने रुपए चाहिए? थर्टी। तो ये थर्टी रुपीज़ क्या है? वायबिलिटी गैप है, ठीक है, कि मतलब वायबल होने के अंदर इस प्रोजेक्ट को सौ रुपये चाहिए हैं सत्तर, वायबल गैप कितना है? तीस रुपये का, और अगर तीस रुपये प्रोवाइड कर देंगे तो ये वायबल हो जाएगा, और जो ये फंड है इसको बोलते हैं हम वायबिलिटी गैप फंडिंग का सपोर्ट, ठीक है। तो अब आपको वायबिलिटी गैप फंडिंग के थ्रू जो है वो इनको प्रोवाइड करेंगे। अब सोच के देखिए, वायबिलिटी गैप फंडिंग ही क्यों, हम्म, पूरे का पूरा पेमेंट क्यों नहीं करें भाई? बहुत महंगी है, गवर्नमेंट कंगाल हो जाएगी अगर सारे के सारे पैसे देने शुरू कर दिए तो। मतलब ऐसा कर दिया कि फ्री बीपीएल योजना, ठीक है। तो यार एक तो, एक तो बात देखो यार, बीपीएल के लोगों को बेचारों को खाने को मिल जाए बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अब गवर्नमेंट उसके अंदर भी इतना सारा ब्लैक मनी ब्लैक मार्केट के अंदर निकलता रहता है, ब्लैक मनी बोल रहा हूँ, ठीक है, बहुत सारा चावल गेहूँ तो ऐसा मतलब रोड पर बिकता रहता है, थर्ड ग्रेड क्वालिटी बेचारों को मिलता है, तो उनके लिए यही बहुत बड़ी बात है। तो इस वजह से वायबिलिटी गैप फंडिंग ही एक ऑप्शन बचता है, उसके अलावा और कोई ऑप्शन है ही नहीं जिसके थ्रू गवर्नमेंट जो है सब्सिडी या कुछ भी और चीज़ प्रोवाइड कर सके, ठीक है। आगे चलते हैं, इसमें और क्या बात की गई है, अनसर्व्ड और अंडरसर्व्ड रीजन्स के अंदर, ठीक है भाई, ये भी लॉजिकल है। देखिए अनसर्व्ड और अंडरसर्व्ड ये भी लॉजिकल है। अगर भाई फुल कैपेसिटी के साथ वहाँ पे काम कर रहा होगा तो गवर्नमेंट को मतलब करना ही क्या है, तो अनसर्व्ड या मतलब जहाँ पे बिल्कुल भी कोई भी फ्लाइट नहीं जाती है, अंडरसर्व्ड जहाँ पे कम फ्लाइट जाती है, बहुत बढ़िया। तो ये कैसे होगा, अंडरसर्व्ड को रिवाइवल करेंगे एग्जिस्टिंग एयर स्ट्रिप्स और एयरपोर्ट्स को। मतलब भाई देखो कोई एयर एयर स्ट्रिप्स हैं, ठीक है, यहाँ पे मतलब एयर स्ट्रिप्स मतलब हवाई पट्टी, तो ये जो है ख़राब हो चुकी है, बेकार हो चुकी है, तो इसको दोबारा से रिवाइव करेंगे, बोलेंगे भाई अपना इसी पे काम चलाओ तुम, ठीक है। तो ये हमारी कुछ चीज़ें हो गई। Then अंडरसर्व्ड एयरपोर्ट्स किनको बोलते हैं? ठीक है, अंडरसर्व्ड एयरपोर्ट्स किनको बोलते हैं? जिनके अंदर जो है सात फ्लाइट से कम एक हफ्ते में, देखो भाई एक हफ्ते में सात दिन है तो सात फ्लाइट है, याद रखना सिंपल है, ठीक है। अगर सात फ्लाइट से कम डेली की अगर एक फ्लाइट भी नहीं आ रही ना तो वो अंडर फ्लाइट है, ठीक है, सॉरी वो अंडरसर्व्ड है। और अगर प्रायोरिटी एरियाज हैं, प्रायोरिटी एरियाज का क्या मतलब है कि भाई सपोज नॉर्थ ईस्ट है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट के अंदर सात दिन में सात फ्लाइट आ रही है, ये भी मजबूरी है भाई कि लेके आनी पड़ रही है, लेकिन ये प्रायोरिटी एरिया है नॉर्थ ईस्ट की, मतलब भाई यहाँ पे तो हमें और ज़्यादा इंक्रीज़ करवानी है फ्लाइट्स जो है, तो वहाँ पे जो है सात की लिमिट करने की बजाय चौदह की लिमिट रख दी कि भाई एक हफ्ते में अगर चौदह पर डे के हिसाब से टू का हिसाब पड़ गया, तो अगर एक हफ्ते के अंदर चौदह से कम फ्लाइट आ रही है तो उसे उसको अंडरसर्व्ड बोलेंगे। अब ये बेनिफिट क्या है अंडरसर्व्ड करने का, सिंपल समझो, अगर कोई जो एयरपोर्ट है वो अंडरसर्व्ड रीजन के अंदर आ गया तो उसे बेनिफिट मिलेगा वायबिलिटी गैप फंडिंग के थ्रू, उसे पैसे मिलेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो ये हमारी ऑब्जेक्टिव्स थी। अब इस Schemes के सेलिएंट फीचर्स देखते हैं। अब इसको जो है हेड कौन करता है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। भाई कॉमन सी बात है, समझ में आनी चाहिए, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक। Then एक पॉलिसी है, आजकल ना आप एक बात ध्यान रखो, पॉलिसी किसी के भी नाम से, मतलब national sustainable agricultural policy, national फलाना policy, national electronic mobility plan policy, कुछ भी हो पॉलिसी तो जरूर होती है उसके पीछे। तो इसी तरह हमारे सिविल एविएशन के पीछे भी हमारी पॉलिसी है जिसका नाम है national civil aviation policy, N C A P भी बोल देते हैं इसको, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम मत पढ़ लेना, नेशनल सिविल एविएशन पॉलिसी दो हज़ार सोलह के अंदर ये आई थी। बहुत बढ़िया, हमने इसको हाईलाइट कर रखा है शानदार तरीके से। आगे चलते हैं। अब हमने बीच में देखा भाई वायबिलिटी गैप फंडिंग होगी है ना, तो कितना पैसा प्रोवाइड करेगी गवर्नमेंट? पैसा प्रोवाइड करेगी ढाई हज़ार पर आवर के हिसाब से पाँच सौ किलोमीटर तक की रेंज में, मतलब पाँच सौ किलोमीटर के लिए प्रोवाइड करेगी। जैसे अगर मानो हज़ार किलोमीटर किसी को ट्रैवल करना है तो उसको मैक्सिमम जो बेनिफिट है वो कितना प्रोवाइड करेगी, फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट जो है वो कंसेशन प्रोवाइड करेगी। किसको प्रोवाइड करेगी? पैसेंजर को नहीं, पैसेंजर को प्रोवाइड नहीं करेगी, कंपनी को प्रोवाइड करेगी भाई, ठीक है। पैसेंजर को तो वरना डीबीटी नहीं लिखा होता, अगर पैसेंजर के बारे में होता तो डीबीटी होता सीधा, है ना, आधार कार्ड के थ्रू लिंक कराओ, ये वो फलाना ढिमकाना, सत्तर बीमारियाँ चलती। पर चलो फिर हम यहाँ पे देखते हैं, ढाई हज़ार पर आवर के हिसाब से गवर्नमेंट पे करेगी, पाँच सौ किलोमीटर भी एक उसमें के अंदर लिमिट है, ठीक है। अगर मान लो भाई कोई बहुत स्पीड से भगाएगा, है ना, मान लो पर आवर के हिसाब से अगर कंपनी ने सोचा कि भाई हम ये सारा बेनिफिट जो है गवर्नमेंट से प्राप्त कर लें और वो मतलब फुल स्पीड में भगा दे, फुल थ्रोटल ओपन करके, तो उसके बाद वो भाई कम टाइम में पहुंच जाएगा, मतलब वो साढ़े छः सौ किलोमीटर भी कवर कर सकता है। तो अगर साढ़े छः सौ किलोमीटर कवर करेगा तो उसे ढाई हज़ार पर आवर के हिसाब से ही मिलेगा, ये जो है ना पाँच सौ किलोमीटर के हिसाब से मिलेगा, ठीक है। उसके बाद का काउंट नहीं किया जाएगा। या फिर तीस मिनट ऑन हेलीकॉप्टर, अगर हेलीकॉप्टर में तीस मिनट बिता लिए तो भी ढाई हज़ार पर आवर, सॉरी ढाई हज़ार फोर थर्टी मिनट के हिसाब से चार्ज किया जाएगा। अब क्या ये सभी सीटों के ऊपर होगा? मतलब एरो एरोप्लेन के अंदर जितनी भी आपकी इधर से इधर ये जो सीट है, बस सी बन गई वैसे, ठीक है, पर जो भी है उसके अंदर जो सीट है वो फिफ्टी परसेंट सीट रिजर्व की, की जाएंगी। अब ये फिफ्टी परसेंट भी क्या है, मान लो किसी के अंदर हो दस, दस, दस सीट्स का ही प्लेन हो तो भाई फिफ्टी परसेंट मतलब पाँच सीट बुक करी जाएंगी। नहीं, क्यों? क्योंकि मिनिमम नाइन बुक होंगी। अगर दस सीट का एरोप्लेन है तो उसमें से कम से कम नौ बुक करी जाएंगी और मैक्सिमम फोर्टी, ठीक है। अगर दो सौ सीट है तो उस, उसमें से मतलब मर्जी है उसकी, लेकिन maximum of forty seats book करी जा सकती हैं आपके उड़ान स्कीम के थ्रू।
हमने वायबिलिटी गैप फंडिंग का ड्रामा पहले ही देख लिया था। अब सपोज ये दो हज़ार पाँच सौ रुपये हैं, ये कैसे कैसे दिए जाएंगे, ठीक है, ये ऐसे दिए जाएंगे भैया, एट्टी परसेंट तो आपकी देगी सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, और बाकी के ट्वेंटी परसेंट कौन देगी आपकी स्टेट गवर्नमेंट, सिंपल बात। लेकिन ये अब ये ड्रामा क्या है, आठ हज़ार पाँच सौ मतलब दो हज़ार पाँच सौ का तो सब्सिडी ही दे रही है, तो ये कहाँ से निकाल दिया भैया आपने? ये इस चीज़ के ऊपर दिया इन्होंने कि देखो अब गवर्नमेंट को जो ये अपना एट्टी परसेंट शेयर देना है, ये पैसा भी ऐसा थोड़ी ना आरबीआई के पास जाएगी बोलेगी नोट छापो और नोट छापने शुरू, ना, ऐसा नहीं होगा। तो क्या होगा, वे जो है सेस लगाएंगे, ठीक है, सेस या एक तरह से टैक्स समझ लो, ठीक है, चार्ज लगाएंगे। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं कि कुछ भी सेस लगा लेते हैं, मान लो कोल है, ठीक है, कोल के ऊपर है ना इन्होंने सेस लगा दिया, क्लीन एनर्जी सेस, ठीक है, चार सौ रुपये पर टन के हिसाब से, चार सौ रुपये पर टन के हिसाब से लगा दिया। तो ये क्या है, जितना कोल जाएगा उसके हिसाब से ये पैसा भी यहाँ से एक्स्ट्रा लेंगे और फिर इस पैसे को क्लीन एनर्जी के लिए या फिर जो भी जिस भी चीज़ के लिए मैंडेटेड होगा उसके लिए उसको यूज़ करेंगे। उसी तरह ये जो पैसा है, ये पैसा कहाँ से लेंगे, ये पैसा लेंगे एक हर फ्लाइट के ऊपर आठ हज़ार पाँच सौ का चार्ज लगाएंगे, ठीक है, कि एक जो फ्लाइट जाएगी उसके ऊपर आठ हज़ार पाँच सौ का चार्ज होगा, यहाँ से जो पैसा मिलेगा इससे जो है अपनी शेयरिंग में सेंटर को हेल्प मिलेगी और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो ट्वेंटी परसेंट देगी। लेकिन क्या हर जगह देगी स्टेट गवर्नमेंट? नहीं। एक चीज़ ध्यान रखना, north east plus hilly areas, ठीक है, north east plus hilly areas के लिए अलग से प्रोविजंस होता है हमेशा से। तो ये क्या है भाई, नॉर्थ ईस्ट हो गया, हिली एरियाज में UK, Himachal Pradesh and union territories, वे जो है टेन परसेंट, यहाँ पे ध्यान रखना यूनियन टेरिटरीज टेन परसेंट, ज़्यादातर यूनियन टेरिटरीज में हंड्रेड परसेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, लेकिन यहाँ पे यूटीज़ के अंदर कितना है, टेन परसेंट। Got it. तो ये हमारी सिंपल सी एक छोटी सी स्कीम थी। और ये सारा पैसा कहाँ पे जाएगा, ये सारा पैसा जाएगा भैया आपका रीजनल कनेक्टिविटी फंड के अंदर। बहुत बढ़िया। अब और क्या ड्रामा है इसके अंदर, इसके अंदर और एक तगड़ा ड्रामा है कि भाई कुछ रूट्स ना जो क्लासीफाई कर रखे हैं गवर्नमेंट ने, कैसे कि state RCS route, regional connectivity जो है उसके रूट और लक्षद्वीप के लिए, मतलब जहाँ पे समझो ये प्रायोरिटी एरिया टाइप से ही है, तो इन जो रूट्स के ऊपर अगर कोई भी फ्लाइट लेके जाएगा ना, ठीक है, तो स्टेट गवर्नमेंट और ministry of home affairs respectively shall be responsible for reimbursing hundred percent of viability gap funding. मगर मान लो कोई स्टेट की प्रायोरिटी लिस्ट के अंदर है, स्टेट, स्टेट कहता है भाई मैं तो अपने है ना एक गांव है यहाँ के अंदर फ्लाइट चलेगी, तो इसके लिए कौन भुगतान करेगा हंड्रेड परसेंट, स्टेट अपनी मर्जी से। और अगर लक्षद्वीप के लिए है, ठीक है, क्योंकि लक्षद्वीप में हमारी रीच कम है तो लक्षद्वीप के लिए है, तो यहाँ पे क्या करेगी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो है वो hundred percent viability gap funding के थ्रू काम करेंगे। आई बात समझ में? बहुत बढ़िया। अब इतना सारा पैसा जो है वो पैसा कैसा कैसे बचाया जाएगा भाई, पैसा बचाया जाएगा ऐसे, स्टेट गवर्नमेंट से बोला जाएगा भाई जो भी ऐसे एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पे फ्री सिक्योरिटी और फायर सर्विसेज दो। भाई देखो सी I S F लगती है सिक्योरिटी के लिए, है ना, और जो, जो ये सी I S F है ये पैसा लेती है, यहाँ पे जवान लगते हैं तो ये पैसा लेती है, एक तरह से कॉर्पोरेशन की तरह काम करती है सी I S F हमारी जो फोर्स है। तो यहाँ पे बोला गया कि फ्री सिक्योरिटी प्रोवाइड करो, फायर सर्विसेज फ्री में प्रोवाइड करो और कंसेशनल रेट के ऊपर मतलब है ना सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाओ, साथ में लैंडिंग चार्जेस मत लो, पार्किंग चार्जेस मत लो और दुनिया भर के जो आपने ड्रामा लगा रखा है वो भी सारे चार्जेस मत लो आप, ठीक है, कम करो, मिनिमम करो, ये सारी चीज़ें, सुखमय जीवन बिताओ अपना भी और एरोप्लेन वालों का भी, और उससे लोगों के पास जो है कनेक्टिविटी इंप्रूव होगी। तो ये हमारी उड़ान स्कीम थी। उड़ान स्कीम के बाद आगे क्या है, कृषि उड़ान स्कीम। देखा मैंने पहले बोला था जहाँ पे भी उड़ान आ जाए वहाँ पे आप समझ लेना Ministry of Civil aviation, ठीक है, एमसीए का काम आ गया, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स मत समझ लेना, मिनिस्ट्री ऑफ Civil aviation, ठीक है। National civil aviation policy NCAP कौन सी है, 2016। शाबाश, अब आपको ये याद होगा। जहाँ पे भी आपको इसके बारे में सिविल एविएशन के बारे में लिखना पड़े, कुछ भी जो भी आपको लिखना लिख देना, लेकिन इस पॉलिसी का हवाला देते हुए लिख देना, तो आपके आंसर के अंदर सब्सटेंशिएट जो है एक वैल्यू बन जाएगी, राइट। तो चलिए कृषि उड़ान स्कीम, उड़ान तो हमें पता चल गया भाई, ठीक है, बहुत बढ़िया, एरोप्लेन का काम है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंदर है। कृषि मतलब एग्रीकल्चर से रिलेटेड होगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। लेकिन यहाँ पे जो हमें सिर्फ दो ही बात याद रखनी है कि ये स्पेशली किन चीज़ों के लिए है, north east and tribal districts के लिए, कि ये ये लोग बेचारे मतलब जा नहीं पाते ना चीज़ें, ट्रेन भी नहीं है और दूसरी रोड की कनेक्टिविटी भी नहीं है, वाटर की कनेक्टिविटी भी नहीं है, तो एयर कनेक्टिविटी, और इसके लिए एयर कनेक्टिविटी है तो उड़ान, और एग्रीकल्चर रिलेटेड चीज़ें हैं जो पेरिशेबल प्रोडक्ट हैं उनके लिए तो क्या है, कृषि, तो कृषि उड़ान स्कीम यहाँ से आती है। इसका एक एग्जाम्पल भी है। पहली जो डोमेस्टिक डेडिकेटेड फ्लाइट जो थी वो कहाँ से चली थी, मिजोरम से कोलकाता एयरपोर्ट, और फिर जो है ना यहाँ से गई थी <coughs> सॉरी गुवाहाटी से <coughs> चली थी हांगकांग के लिए। तो बस ये एज एग्जाम्पल की तरह है। बाकी कृषि उड़ान स्कीम तो आपको पता है नॉर्थ ईस्ट और ट्राइबल के लिए, बहुत ध्यान से, नॉर्थ ईस्ट और ट्राइबल किसके लिए, नॉर्थ ईस्ट और ट्राइबल, बहुत बढ़िया। अब हम आगे चलते हैं। डिजी यात्रा प्लेटफॉर्म, देखो नाम से क्या पता चल रहा है, डिजी यात्रा मतलब डिजिटली कुछ फंडा होगा इसके अंदर। तो डिजिटली क्या है, देखो भाई, जैसे आप किसी भी एग्जाम में देने जाओ, जो छोटे मोटे एग्जाम होते हैं उनके मतलब छोटे मोटे इन द सेंस लोग भड़क जाएंगे अभी यूपीएससी के लेवल पे आके, भाई देखो उनके अंदर ना वो कहते हैं रेटिना स्कैन वगैरह, ये वो थंब इंप्रेशन, मतलब एक तरह से नया आधार ही बनवा देते हैं, तो उसको बोलते हैं बायोमेट्रिक बेस्ड, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, यात्रा कर रहे हैं, ठीक है, तो फ्लाइट के थ्रू यात्रा कर रहे हैं, और ये क्योंकि हम सिविल एविएशन मिनिस्ट्री पर तो फ्लाइट के थ्रू ही करेंगे ना, रेल के थ्रू तो थोड़ी ना करेंगे। तो जो ये फ्लाइट के थ्रू यात्रा है इसके अंदर हम डिजिटल यूज़ करें, मतलब बायोमेट्रिक बेस को हम डिजिटली प्रोसेसिंग सिस्टम के अंदर लेके आए। अब इसका क्या मतलब है, जैसे कि कोई पैसेंजर जाता है तो अपना सारे डॉक्यूमेंट दिखाने पड़ते हैं। अब उसको क्या बोलेंगे कि भाई आप एक काम करो, आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को है ना अपना डिजिटली वेरीफाई करवाओ, जाओ सीधा अपना जो भी है डिजिटल थंब इंप्रेशन मारो, फेस रिकॉग्निशन के थ्रू सीधा अंदर मारो, एंट्री मारो, कोई पंगा नहीं, ठीक है। तो जो है मल्टीपल पॉइंट्स के ऊपर जो है इनकी एंट्री है और पेपरलेस ट्रैवल हो जाएगा, ठीक है। Ease ease of doing business जिसको बोलते हैं, ये उसके अंदर भी काम आएगा। सो जो एक आईडी बनेगी उसे डिजी यात्रा आईडी बोलते हैं, बहुत ही अच्छे। नेक्स्ट स्कीम हमारी है NABH scheme, next generation airport for Bharat, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कुछ भी नहीं है, ये बहुत समय पहले की है, स्कीम वीकीम कुछ नहीं है, फालतू का ड्रामा है ये। इसके अंदर क्या बोला गया है कि 100 एयरपोर्ट को 10 से 15 सालों के अंदर ऐसा बना देंगे कि हमारी एयरपोर्ट जो कैपेसिटी है वो 5 गुना हो जाएगी, 5 टाइम्स, है ना। 5 गुना मतलब पता नहीं 5 क्या देखने में सुंदर लगता है, अच्छा लगता है, पर इनको जो है वही है कि भाई 100 एयरपोर्ट्स को अगले 10-15 सालों में ऐसा कर देंगे कि उनकी airport capacity more than 5 times हो जाएगी। अब देखने के लिए स्कीम है नहीं, बिल्कुल भी मेरे, मेरे हिसाब से तो ये स्कीम नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी इन्होंने इन्वेस्टमेंट लिखा हुआ है, estimated investment of rupees four lakh crore. ये बहुत सारा ड्रामा चलता है, कैसे चलता है मैं बताता हूँ।
नॉर्मली भी गवर्नमेंट को इन एयरपोर्ट्स के अंदर इन्वेस्ट करना होता है, ठीक है। अगर ये स्कीम नहीं भी निकालेंगे तो भी इन्वेस्ट करेंगे, और समय के साथ लोगों की जो है ना परचेजिंग पावर पैरिटी इंक्रीज होती जा रही है, और मतलब उनका सब कुछ इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, उनकी इनकम इंक्रीज हो रही है, इनकम इंक्रीज हो रही है तो वे फ्लाइट के थ्रू भी बैठना शुरू करेंगे। अब देखो पह-, पहले के समय में अगर आप अपने दादा वगैरह से पूछे तो साइकिल बहुत ही, अ, मतलब किसी किसी के पास होगी, फिर आपके पिताजी से पूछे तो ज़्यादातर लोगों के, और अब तो साइकिल का मतलब ऐसा है कि अब तो बाइक ही सबके पास है, ठीक है, चाहे बी पी एल ही क्यों ना हो। तो ये इतनी इतनी समस्याएं जो हैं वो होनी शुरू हो जाती है। समस्या मतलब ये समस्याएं नहीं है, मतलब इतना इंप्रूवमेंट तो होना नेचुरल है। तो इस नेचुरल इंप्रूवमेंट के पीछे भी गवर्नमेंट अपना जो है एक स्कीम सा दिखा के दिखा देती है कि देखो हमने अचीव कर लिया। सो ये फालतू की बात थी, इसका कोई मतलब नहीं है, इसका इससे हमारी स्कीम से कुछ लेना देना नहीं है। बाकी सौ एयरपोर्ट दस पंद्रह सालों में पाँच गुना उनकी कैपेसिटी कर देंगे, बहुत बढ़िया। तो बस हमारे जो ये स्कीम थी यहीं तक थी, क्योंकि पड़ोसियों के बच्चे बहुत रोते हैं, है ना। तो यही हमारी स्कीम थी। नेक्स्ट स्कीम हम देखेंगे ministry of coal in the next session. Have a nice day guys.